हरे कृष्णा, आज की इस मधुर कहानी में आपका स्वागत है। एक श्री कृष्ण का भक्त था, साधु सम्बंदम। साधु एक पहाड़ी से नीचे घोड़े पर सवार उतर रहा था। उसको सड़क के किनारे एक व्यक्ति बेहोश दिखा। साधु ने उसे हिलाया, पर वो नहीं हिला। उसने उस व्यक्ति को पानी पिलाया और थोड़ा सा उसके मुंह पर छिड़का, पर कोई भी असर नहीं हुआ। फिर साधु ने उसे स्वयं उठाकर घोड़े पर बिठाने की कोशिश की, मगर ये क्या, अचानक घोड़ा और वो आदमी हवा से बातें करने लगा और घोड़ा लेकर वो गायब हो गया। तब साधु को पता चला कि वो व्यक्ति प्रसिद्ध चोर सूर्यप्रकाश था। साधु पूरी रात पैदल चलकर शहर पहुंचा। कुछ दिनों बाद साधु एक घोड़ा खरीदने बाजार गया। वहां उसने सूर्यप्रकाश को घोड़े के साथ देखा। सूर्यप्रकाश साधु को देखकर हिचकिचाया, परंतु साधु ने उसके कंधे पर हाथ रख के कहा, घबराओ मत, मैं किसी से कुछ भी नहीं कहूंगा और तुम भी मत कहना कि तुमने ये कैसे चुराया, क्योंकि लोगों का अच्छाई से विश्वास उठ जाएगा, फिर कोई किसी की मदद नहीं करेगा, भला नहीं करेगा। चोर की आंखों में आंसू आ गए, शर्मिंदा हो गया और चोरी छोड़कर भगवान का भक्त बन गया। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि छोटे लाभ के लिए अच्छे सिद्धांतों को नहीं छोड़ना चाहिए और कभी भी भगवान के भक्तों को और अच्छी मित्रता को नहीं खोना चाहिए। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।